नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है Realme 7i। आपके पास Realme का कोई सा भी डिवाइस है जैसे Realme 7 या Realme 7 Pro, तो आप इसी मेथड से उसमें फॉलो कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में notification ringtone की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो notification ringtone लगाने के लिए आपको क्या करना है, सेटिंग पे जाना है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो अब आपको क्या करना है, स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको sound and vibration का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट साउंड नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसको क्लिक करना है और अलाउ कर देंगे। तो यहाँ पे आपको कई सारे notification sound देखने को मिलेंगे। ये तो शॉर्ट notification sound हो गए। तो अगर आपको notification sound को साइलेंट करना है तो नन पे आप क्लिक कर देंगे। और अगर आपको अपनी पसंद का Ringtone लगाना है तो यहाँ पे सेलेक्ट फ्रॉम फाइल पे क्लिक कर देंगे, अलाउ कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस खुल जाएगा। ये आपके मेमोरी कार्ड में और या फिर आपके जितने भी डाउनलोडेड गाने हैं वो सारे यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। और इसके बाद यहाँ पे आप इसको सुन लेंगे, जो पसंद आ रहा है उस पर आप चेक कर देंगे, ऐसे क्लिक कर देंगे और इसके बाद बैक कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आईफोन की Ringtone लग चुकी है और इसके बाद मैं बैक कर दूंगी। तो नोटिफिकेशन में आप जब भी आपको नोटिफिकेशन आएगी तब आपको यहाँ पे आईफोन की Ringtone सुनाई देगी। और इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ से आप इसके टच साउंड वगैरह भी बंद कर सकते हैं और चालू कर सकते हैं, जैसे लॉक स्क्रीन वाइब्रेट और स्क्रीनशॉट वगैरह के साउंड जो भी हैं जितने भी। तो इस टाइप से आप notification ringtone को ऑन कर सकते हैं अपने मोबाइल में। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।